Channel को Subscribe करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें जिससे कि मिलती रहे आपको लेटेस्ट रेसिपी अपडेट। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, चैनल Indian Dastarkhwan में आज मैं korma की recipe Share कर रही हूँ। ये यूपी की शादियों में अक्सर बनता है, काफ़ी टेस्टी लगता है खाने में। ये मैंने बड़े का गोश्त का korma बनाया है, आप चाहें तो mutton का भी बना सकते हैं। बहुत ही इजी इसको बनाना, काफ़ी जल्दी ये बन जाता है और बहुत ही रिच ग्रेवी के साथ काफ़ी टेस्टी खुशबूदार हमारा korma बनकर तैयार होता है। रेसिपी पसंद आने पर चैनल को ज़रूर से Subscribe कीजिएगा, वीडियो को Like करें और Share करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा जिससे कि नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचेगा। चलिए देख लेते हैं कैसे बनाना है korma को। इसको बनाने के लिए ये देखिए मैंने गोश्त लिया है, तकरीबन डेढ़ किलो ये है। इसको मैंने अच्छे से वॉश किया है, बड़े का गोश्त है, इसी का हम बनाएंगे korma. इसको बनाने के लिए देखिए मैंने छः प्याज को चॉप किया है, इसको मैंने मशीन में चॉप कर लिया है। आप चाहें तो पेस्ट भी बना सकते हैं। छः प्याज लीजिएगा, दो छोटी प्याज को लेकर मैंने स्लाइस में कट किया है, इसको हम गोल्डन फ्राई करेंगे। ये देखिए मैंने खसखस लिया है एक टेबल स्पून और इसको मैंने भिगो रखा है थोड़े से पानी में। ये डालना बहुत ज़रूरी है, काफ़ी ये दानेदार हमारा korma बनेगा। खसखस डालने इसी के साथ मैंने ये मैंने गोला गरी ली है थोड़ी सी, छोटा पीस एक, इसको मैंने कट करके इसको भिगो लिया है, ये भी डालना ज़रूरी है। इनका हम पेस्ट बना लेंगे। एक टमाटर बड़ा लिया है, इसको मैंने कट कर लिया है। गोश्त में डालने के लिए और मसाला हम बाद में दिखाएंगे, पहले जो खसखस और गरी है, ये नारियल आप चाहें फ्रेश नारियल भी ले सकते हैं, पानी के साथ ही डालेंगे, इसको हम पेस्ट बना लेंगे। कुकर को फ्लेम पे रखेंगे। इसमें मैंने देखिए तकरीबन 120 एम एल कुकिंग ऑयल डाला है। ऑयल को हम गर्म होने देंगे, थोड़ा ज़्यादा ही डालेंगे क्योंकि हमें इसकी तरी निकालना है। बिल्कुल हम शादी स्टाइल बना रहे हैं korma. ऑयल गर्म हो गया, इसमें हमने जो प्याज दिखाई थी ये हम डालेंगे और प्याज को हम लाइट गोल्डन कर लेंगे फ्राई। ये लाइट गोल्डन हो गई है, ये देखिए इसको अब हम निकाल लेंगे एक प्लेट में। इसको हम बाद में ऊपर से डालेंगे korma में। ये हम निकालेंगे, सारी को निकाल लेंगे। ये देखिए सभी को निकाला, इसको हम साइड रखेंगे। तड़के के लिए देख लिए मसाला देख लेते हैं। एक टेबलस्पून ज़ीरा, हाफ टी स्पून काली मिर्च, दो सिनेमन स्टिक, एक जावित्री फूल, दो बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, चार लौंग ली है मैंने और पाँच से छः मैंने तेज़पत्ता लिया है। इसका हम तड़का दे लेंगे, काफ़ी खुशबू आएगी इसका korma में। थोड़ा इसको हम हिला लेंगे ऑयल में।
फ्लेम अभी हमारा फुल ही है, फुल फ्लेम पे ही हम इसको बनाएंगे जल्दी से। ये देखिए पेस्ट मैंने बना लिया है खसखस और जो मैंने गोलागरी दिखाई थी। आप चाहे तो नारियल का भूरा भी ले सकते हैं अगर आपके पास गोलागरी नहीं है तो। इसको हम थोड़ा फ्राई करेंगे, मतलब भूनेंगे लाइट गोल्डन कलर। जो ढक्कन में लगा है उसको हम चम्मच से निकाल लेंगे। जार के ढक्कन में जो लगा था वो सारा मैंने डाल लिया है। बस फुल फ्लेम पे थोड़ा कलर चेंज हो जाएगा तो हम इसमें मसाला ऐड करेंगे। ये बस आधे मिनट में ही हो जाता है। ये हो गया, ये देखिए कलर चेंज। बस इसमें अब हम तीन टेबलस्पून गार्लिक पेस्ट डालेंगे, सॉरी जिंजर पेस्ट डालेंगे। इसी के साथ हम गार्लिक पेस्ट डाल देंगे तीन टेबलस्पून, क्योंकि डेढ़ किलो गोश्त है हमारा। अगर आप एक किलो बनाएंगे तो आप दो दो tablespoon ginger garlic paste डालिएगा। ये मैं तो डेढ़ किलो की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ढाई सौ ग्राम मैंने दही ली है, सादी दही है, ये डाल देंगे हम। जो टमाटर मैंने कट करके दिखाया था एक पीस बड़ा, ये हम डाल देंगे और इसको हम मिलाएंगे मसालों में अच्छे से। ये मिक्स हो गया है। बस इसमें अब हम गोश्त डाल देंगे, सारा गोश्त डालेंगे, थोड़ा मिला लेंगे। फुल फ्लेम पे ही इसको मैं अभी भून रही हूँ। थोड़ा मिलाने के बाद इसमें हमने जो प्याज चॉप करके रखी थी ये डाल देंगे और मिलाएंगे। ग्रेवी के लिए मैंने थोड़ा प्याज ज़्यादा ही लिया है ताकि अच्छी ग्रेवी रहे। अगर आप थोड़ा प्याज कम करना चाहेंगे तो आप डेढ़ किलो गोश्त में पाँच प्याज डाल सकते हैं और एक किलो में तीन पीस। आप अपने अंदाज से डाल लीजिएगा जितना भी क्वांटिटी में आप gosht ka korma बनाएंगे। इसमें अब हम दो टीस्पून के करीब रेड चिली पाउडर डाल देंगे। ये देखिए काफ़ी तीखी है मिर्च, तो मैं थोड़ा ध्यान से डालूंगी। नमक डालेंगे इसमें हम स्वाद के अनुसार। फ़िलहाल तो मैं दो टीस्पून डाल रही हूँ अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा नमक और लाल मिर्च पाउडर। मिलाएंगे इसको हम अच्छे से, फुल फ्लेम पे इसको हम अच्छे से मिला लेंगे। गोश्त को हम बाद में भूनेंगे, पहले इसको हम पकने के लिए रखेंगे फ्लेम पे। थोड़ा पानी डाल देंगे, जो हमने जार में पेस्ट बनाया था उसी जार में मैंने थोड़ा पानी डाल के हिला कर डाल दिया है। तकरीबन बस एक कप पानी मैंने पानी डाला है। बस इसी में हम ढक्कन लगाएंगे और इसको हम पकाएंगे दो प्रेशर आने तक फुल फ्लेम पे, और पाँच मिनट लो फ्लेम पे पकाने के बाद फ्लेम को हम ऑफ कर देंगे। ये देखिए इसको मैंने बस पाँच से दस मिनट ही पकाया था, उसके बाद हमने इसको खोल कर चेक किया है। इसमें काफ़ी पानी रिलीज़ हुआ है और जो प्याज है वो अभी साबुत दिख रहे हैं, तो इसको हम भूनेंगे ताकि प्याज जो है अच्छे से इसमें मैश हो जाए, सालन बन जाए, इसका ग्रेवी बन जाए। फुल फ्लेम पे ही इसको हम भूनेंगे। वो भून रहा है तब तक देखिए मैंने प्याज जो हमने फ्राई की थी वो और इसके साथ दस से बारह काजू और ये तकरीबन मैंने तीस से बत्तीस पीस फूल मखाना का लिया है। ये हम डालेंगे, इससे काफ़ी रिच ग्रेवी हमारी बनेगी। korma की जो ग्रेवी होती है काफ़ी रिच बनेगी, काफ़ी टेस्टी बनेगी। प्याज जो फ्राई किया है ये डालेंगे और इसका हम पेस्ट बना लेंगे। दरदरा पेस्ट मैं बना रही हूँ, आप चाहें तो पानी डाल कर भी बना सकते हैं पेस्ट इसका। देखिए मैंने सूखा इसका पाउडर बनाया है, पेस्ट मैंने नहीं बनाया। आप चाहें तो पानी डालकर पेस्ट भी बना सकते हैं। ये दरदरा मैंने पाउडर सा बना लिया है, गोल्डन प्याज और फूल मखाना और काजू का। अब हम इसमें वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर ऊपर से डालेंगे। गरम मसाला पाउडर आप ज़रूर से डाल लीजिएगा, इससे काफ़ी टेस्ट बढ़ेगा हमारे korma का। बस इसमें अब हम एक गिलास पानी डाल देंगे। एक से डेढ़ गिलास मैंने डाल दिया है पानी ग्रेवी के लिए। गोश्त भी हमारा भुन कर तैयार है। गोश्त में ऊपर से तरी अलग हो गई थी तो मैंने इसको निकाला है एक बाउल में। ये देखिए इसकी तरी अलग हो गई थी भूनते वक्त, मैंने इसको निकाल लिया है बाउल में। ये तरी ऊपर से डालेंगे तब हम इसको सर्व करेंगे। बस इसमें उबाल आने देंगे। इसमें जैसे ही उबाल आएगी फ्लेम को हम ऑफ कर देंगे। काफ़ी खुशबूदार हमारा gosht ka korma बनकर तैयार हुआ है। ये देखिए इसको मैंने सर्व कर लिया है। ऊपर से मैंने तरी भी डाल दी है। ये मैंने बिल्कुल शादी स्टाइल बनाया है। यूपी की शादी में ये अक्सर बन बनता है और सभी को बहुत पसंद आता है। ज़रूर से बनाइएगा आप। आप चाहे तो mutton का भी korma इसी तरह से बना सकते हैं। रेसिपी पसंद आने पर चैनल को ज़रूर से Subscribe करें, मेरी वीडियो को Like करें और Share करें। Comment करके फीडबैक भी दीजिएगा। बेल आइकन को भी प्रेस करें जिससे कि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लें जिससे कि आने वाली नई रेसिपीज़ का वीडियोस आपको मिल सके। अस्सलाम वालेकुम। चैनल Indian Dastarkhwan में आज मैं korma की रेसिपी Share कर रही हूँ। ये मैंने इंस्टेंट इसको कुकर में बनाया है और ये इतना ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार हुआ है, इतना ज़्यादा खुशबू के साथ, और इतना जल्दी ये बन गया है फटाफट से प्रेशर कुकर में। तो आप भी इसको बना सकते हैं। तो वीडियो आप पूरा देखिएगा कि आप इसको इंस्टेंट कैसे बना सकते हैं प्रेशर कुकर में। तो रेसिपी आपको कैसी लगी आप बताइएगा, फीडबैक इसका दीजिएगा वीडियो देखने के बाद। तो फिर चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं बनाना।
तो इसको बनाने के लिए यहाँ पे देखिए मैंने एक किलोग्राम गोश्त लिया है और गोश्त को मैंने अच्छे से वॉश करके छन्ने में रख लिया है। तो इसका सारा पानी बाहर निकल चुका है। तो अब हम इसको बनाना शुरू करेंगे। यहाँ देखिए मैंने तीन प्याज लिया है, इसको मैंने स्लाइस में कट किया, इसको हम गोल्डन फ्राई करेंगे। इसी के साथ चार प्याज लिया, इसको मैंने रफली कट किया, इसका हम पेस्ट बनाएंगे। इसी के साथ जिंजर गार्लिक पेस्ट ले लिया है, जितना ज़रूरत रहेगी मैं आपको बताऊंगी कितना हमें डालना होगा गोश्त में। यह मैंने ढाई सौ ग्राम दही ली है। तो फिर चलिए फ्लेम की तरफ चलते हैं, इसको अब हम शुरू करते हैं बनाना। कुकर मैंने रख दिया है फ्लेम पे इस, और फ्लेम को मैंने ऑन कर लिया है। तो इसमें हम कुकिंग ऑयल डालेंगे तकरीबन डेढ़ सौ एम एल। थोड़ा मैं ज़्यादा इसमें डाल रही हूँ क्योंकि मुझे तरी चाहिए। तो ऑयल को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। तो जब ये गर्म हो जाएगा तो इसमें हम प्याज डाल देंगे जो हमने स्लाइस में कट करके रखी हुई थी, और प्याज को हम गोल्डन फ्राई कर लेंगे। तो हाई फ्लेम पे ही इसको मैं फटाफट से कर लेती हूँ फ्राई। तो प्याज देखिए हमारी फ्राई हो रही, तब तक हम गरम मसाला देखेंगे। वन टीस्पून काली मिर्च, वन टीस्पून ज़ीरा, दो लौंग, एक बड़ी इलायची, एक छोटी इलायची, तीन सिनेमन स्टिक, एक जावित्री फूल। इसका हम पाउडर बनाएंगे मिक्सर ग्राइंडर में। वो गरम मसाला है वो डालना ज़रूरी है, आप याद से इसको गरम मसाला पाउडर बनाइएगा। तो प्याज भी देखिए हमारी बस कलर चेंज हो रही है। लाइट गोल्डन फ्राई होते ही हम इसको निकालेंगे एक बर्तन में। तो मैं इसको इसी तरह से चलाती हुई कलर आने तक फ्राई कर लूँगी। तो बस देखिए इसमें कलर आ गया है, ये गोल्डन फ्राई हो गई है। इसको अब मैं एक निकाल लूँगी एक बर्तन में। फ्लेम को मैंने यहाँ पे लो कर दिया है, लो फ्लेम पे ही मैं इसको निकाल लेती हूँ सारी। तो बस इसको हम थोड़ा ठंडा होने देंगे, इसको साइड रख देंगे। अब इसी ऑयल में हम डाल देंगे जिंजर पेस्ट, तीन टेबलस्पून मैंने लिया है, तीन टेबलस्पून भर कर डाल देंगे जिंजर पेस्ट। और इसी के साथ डालेंगे हम दो टेबलस्पून गार्लिक पेस्ट। तो इन मसालों को हम भूनेंगे, थोड़ा हाई फ्लेम पे ही भून लेंगे। ये भून गया, बस थोड़ा ही भूनना था। अब, अब हम इसमें डाल देंगे गोश्त, एक किलोग्राम लिया है मैंने, ये सारा डालेंगे और गोश्त को भी थोड़ा मिला देंगे ऑयल में मसालों के साथ। तो बस मीडियम फ्लेम पे अब हम इसमें थोड़ा मसाला ऐड करेंगे। One tablespoon red chilli powder, half teaspoon हम इसमें डाल देंगे कोरिएंडर पाउडर। इसी के साथ बस दो चुटकी हल्दी पाउडर मैं डाल रही हूँ थोड़ा कलर के लिए। वैसे तो मैं इसको थोड़ा रेड शेड में ही बनाऊंगी, इसीलिए मैं थोड़ा हल्का ही हल्दी पाउडर डाला है। बस टेस्ट के अकॉर्डिंग हम नमक डालेंगे।
जो प्याज मैंने दिखाई थी आपको रफली कट वाली, मैंने उसका पेस्ट बना लिया है ग्राइंडर जार में। तो ये पेस्ट बनाना ज़रूरी है। बस मसालों को थोड़ा भूनेंगे और जो पेस्ट मैंने बनाया है ये सारा पेस्ट हम डाल देंगे। चार पीस मैंने प्याज लिया था, उसको कट करके उसका पेस्ट बना लिया है। ये कुकर में मैं बना रही हूँ तो हम पेस्ट ही डालेंगे। अगर आप भगोने में, पतीले में, में बनाएंगे तो आप कट करके डाल सकते हैं। पेस्ट डाल डालने से क्या होगा कि ये जो हमारी ग्रेवी है काफ़ी स्मूथ बनेगी। अगर आप साबुत डाल देंगे तो उसमें जो ग्रेवी रहती है उसमें साबुत साबुत प्याज रह जाती है। तो पेस्ट आप बना लेंगे, आपका सालन बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा और काफ़ी रिच ग्रेवी के साथ। तो दही भी मैंने ऐड कर ली है। बस मिलाएंगे इन सभी को। मिलाने के बाद इसको हम कुकर को ढक्कन से कवर करेंगे। थोड़ा पानी मैंने ऐड कर लिया है, आप चाहें तो मत डालिएगा क्योंकि इसमें से पानी काफ़ी ज़्यादा रिलीज़ होने वाला है। तो इसको तीन प्रेशर आने तक मैं पकाऊंगी। उसके बाद फ्लेम ऑफ कर देंगे। तब तक हम गरम मसाला पाउडर बनाएंगे। तीन प्रेशर आने के बाद मैंने फ्लेम को ऑफ कर दिया था। बस इसको हम खोल कर चेक करेंगे। पहले मैं तरी को निकाल लूँगी, जो ऊपर मैंने बताया था आपको कि ऑयल मैं थोड़ा ज़्यादा डाल रही हूँ क्योंकि हमें तरी चाहिए। तो तरी मैंने एक बर्तन में निकाला है। वापस से हम फ्लेम को ऑन कर लेंगे और इसको हम थोड़ा भूनेंगे क्योंकि देखिए कुकर में बनाने से इसमें से काफ़ी ज़्यादा पानी रिलीज़ होता है। अगर आप पतीले या भगोने में बनाएंगे तो इसमें से पानी इतना ज़्यादा रिलीज़ नहीं होता, वो उसी के साथ भुनता रहता है और गोश्त भी हमारा गल जाता है सभी मसालों के साथ। तो पाउडर मैंने बना लिया है, गरम मसाला पाउडर जो मैंने आपको दिखाया था। ये पाउडर हम डालेंगे मसालों का और इसको हम साथ में भूनते रहेंगे इसी तरह से चलाते हुए। तो हाई फ्लेम पे ही भूनेंगे। जो प्याज मैंने गोल्डन फ्राई की थी साइड रख दी थी, ये ठंडी हो गई है। तो इसको भी हम क्रश करेंगे अच्छे से और क्रश करने के बाद ही हम इसको डालेंगे। अच्छे से चूरा बनाने के बाद हमें डाल देना है। अगर आप साबुत डाल देंगे तो वो सालन में साबुत साबुत सी रह जाती है, तो आप इसको क्रश ज़रूर से करिएगा, मतलब इसको थोड़ा चूरा बना लेना है। तो ये देखिए इसको मैंने भुना है और इसकी ग्रेवी देखिए कितनी ज़्यादा ये टेस्टी नज़र आ रही है। बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी हमारा korma बनकर तैयार होने वाला है। तो इसको मैंने भुना है। ऑयल भी हमारा देखिए अलग हो, होने लगा है साइडों से। तो इसको मैंने 10 से 15 मिनट अच्छे से भून लिया है। गोश्त की बोटियों को भी मैंने चेक किया, ये अच्छे से टेंडर हो गई है, गल चुकी है। इसको मैंने तीन प्रेशर आने तक फुल फ्लेम पे पकाया था। उसके बाद फ्लेम को मैंने ऑफ कर दिया था। तो थोड़ी देर भुनने के बाद ऑयल भी हमारा अलग हो गया। ये हमारा इंस्टेंट korma बनकर तैयार है। कितनी जल्दी बन गया, इतना ज़्यादा खुशबूदार ये बनकर तैयार हुआ है कि जब आप इसको ट्राई करेंगे तो ये आपको ज़रूर से पसंद आएगा। आप इसको हमेशा इसी तरह से बनाएंगे। तो इसको मैंने सर्व किया है और ऊपर से मैंने जो तरी निकाली थी ये वो डाल ली है। तो देखिए ये हमारा इंस्टेंट korma बनकर तैयार है प्रेशर कुकर में और बहुत ही ज़्यादा खुशबू के साथ।
तो रेसिपी आपको कैसे लगी आप फीडबैक दीजिएगा Comment करके। रेसिपी पसंद आने पर आप वीडियो को Like करिएगा और Share भी करिएगा। तो फिर मिलते हैं अगली रेसिपी की वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।